स्टूडेंट, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे पार्ट 6, चैप्टर नेम है इसका, चैप्टर 1 ही है, रसायन की कुछ मूल अवधारणाएं। ठीक है, कुछ मूल अवधारणाओं में आज हम, अ, पिछले क्लास में हमने कुछ न्यूमेरिकल पढ़ेंगे, तो आज हम सूत्र के बारे में पढ़ेंगे, उसी से संबंधित जो एक न्यूमेरिकल होगा वो भी करेंगे। तो चलिए पहले हम सूत्र के बारे में पढ़ लेते हैं। इस क्लास में मेनली हमें सूत्र ही पढ़ना है, सूत्र कितने प्रकार के होते हैं उसके बारे में पढ़ना है। बस यही से जो हमारा चैप्टर होगा आज की क्लास से वो समाप्त हो जाएगा, एंड हो जाएगा। फिर हम चैप्टर 2 का अध्ययन करेंगे। ठीक है, तो चलिए चलते हैं अपनी क्लास पर और अध्ययन करते हैं इसका। देखिए हेडिंग पड़ी है, आपको दिख रही होगी, यहाँ पे पड़ा है सूत्र, तो हेडिंग डाल दीजिएगा सूत्र। सूत्र को अगर इंग्लिश में बात करें सूत्र की, तो इंग्लिश में सूत्र को फार्मूला बोलते हैं। ठीक है, चलिए हम इसके डिफिनेशन की बात कर लेते हैं। तो देखिए, प्रतीकों का वह समूह जो किसी पदार्थ के अणु को दर्शाता है सूत्र कहलाता है। देखिए डेफिनेशन में क्या बोला गया है कि प्रतीकों का वह समूह जो किसी पदार्थ के अणु को दर्शाता है सूत्र कहलाता है। अब सूत्र किस प्रकार से होते हैं, तो देखिए हमने पढ़ा भी है, जैसे हम लिख लेंगे यहाँ पे डाल दिएगा। जैसे देखिए, जैसे में अगर बात करें तो जल की बात करें, जल का जो सूत्र होता है वो होता है एच टू ओ। नमक की बात करें तो नमक का सूत्र होता है एन ए सी एल। वहीं पे अगर कैल्शियम कार्बोनेट की बात करें, इसका सूत्र होता है सी ए सी ओ थ्री। हम पिछले क्लास में हमने पढ़ा भी है सूत्रों के बारे में। ठीक है, वहीं अगर सुक्रोज चीनी की बात करें तो जो चीनी का सूत्र होता है वो होता है C twelve H twenty two और ओ इलेवन। ठीक है, ग्लूकोज की अगर बात करें तो ग्लूकोज का यहाँ पे जो सूत्र होता है वो होता है C six H twelve O six. तो ये सूत्र कहलाते हैं, ये क्या कहलाते हैं, सूत्र। अब हम सूत्र के प्रकार के बारे में बात कर लेते हैं। तो सूत्र के प्रकार कितने होते हैं उसके बारे में बात करते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है सूत्र के प्रकार, हेडिंग पड़ी हुई है, लिखा हुआ है टाइप्स ऑफ फार्मूला, मतलब सूत्र के प्रकार कितने होते हैं। तो यहाँ पे लिख दीजिएगा 1 नंबर, 2 नंबर और 3। सूत्र 3 प्रकार के होते हैं। पहला जो सूत्र होता है उसे बोला जाता है मूलानुपाती सूत्र। क्या बोला जाता है? मूलानुपाती सूत्र। दूसरे को अगर बात करें क्या बोला जाता है, तो दूसरे को बोला जाता है अणुसूत्र। क्या बोला जाता है? अणुसूत्र। तीसरे की वही बात करें तो तीसरा होता है संरचना सूत्र। क्या होता है? संरचना सूत्र। ठीक है, ये तीन प्रकार के हमारे क्या होते हैं, सूत्र होते हैं। ठीक है, तो सूत्र के प्रकार कितने होते हैं, टाइप्स ऑफ फार्मूला, मूलानुपाती सूत्र, अणुसूत्र और होता है संरचना सूत्र।
देखिए पहला जो हमारा प्रकार है हम उसके बारे में पढ़ लेते हैं। तो पहला प्रकार हमारा है मूलानुपाती सूत्र। इसको इंग्लिश में बोलते हैं इम्पीरिकल फार्मूला, ठीक है। मूलानुपाती को जो इंग्लिश में बोलते हैं बोलते हैं इम्पीरिकल फार्मूला, ठीक है। मूलानुपाती अगर सूत्र के बारे में पढ़ें हम तो देखिए मूलानुपाती सूत्र क्या होता है, किसी यौगिक का वह रासायनिक सूत्र, किसी यौगिक का वह रासायनिक सूत्र जो उसमें उपस्थित विभिन्न तत्वों के परमाणुओं का सरलतम पूर्णांक अनुपात प्रदर्शित करता है, सरलतम पूर्णांक अनुपात प्रदर्शित करता है, वही मूलानुपाती सूत्र या सरलतम सूत्र कहलाता है। देखिए डेफिनेशन फिर से पढ़िएगा, किसी यौगिक का वह रासायनिक सूत्र जो उसमें उपस्थित विभिन्न तत्वों के परमाणुओं का सरलतम पूर्णांक अनुपात प्रदर्शित करता है, मूलानुपाती सूत्र या सरलतम सूत्र कहलाता है। दूसरी अगर हम यहीं पे बात करें तो दूसरा है हमारा अणुसूत्र। अगर हम अणुसूत्र के बारे में बात करते हैं, अणुसूत्र को इंग्लिश में बोलते हैं मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। एक मिनट, शायद हमने उदाहरण नहीं पढ़ा है तो पहले हम उदाहरण भी देख लेते हैं इसके। तो देख लीजिए ये जो मूलानुपाती सूत्र है उसके उदाहरण भी पढ़ लेते हैं। तो देखिए ये है मूलानुपाती सूत्र का उदाहरण। देखिए जैसे हमारे पास अगर लिखा हुआ है एच टू ओ टू, तो इसका अगर मूलानुपाती सूत्र लिखना चाहेंगे, मतलब मूलानुपाती सूत्र में इसको लिखना चाहेंगे तो क्या लिख सकते हैं इसको, ठीक है, किस तरह से लिख सकते हैं। तो मूलानुपाती जो एच टू ओ टू का जो सूत्र होगा, मूलानुपाती सूत्र, वो होगा एच ओ, क्योंकि यहाँ पे एच जो है वो एक ही तो है तत्व, ओ क्या है, अणु भले ही दो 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 हैं लेकिन तत्व तो एक ही एक है ना। तो इसका जो मूलानुपाती मतलब एक ही तत्व, चाहे उसमें जितने अणु हो उसको सिर्फ हम एक बार ही लिखते हैं, किसमें, मूलानुपाती सूत्र में। उसके यहाँ पे दो लगे हुए, यहाँ पे दो अणु चाहे जितने हो मतलब, लेकिन हम उसको सिर्फ क्या लिखते हैं, एक बार लिखते हैं, वही मूलानुपाती सूत्र कहलाता है। तो देखिए एच टू ओ टू का मूलानुपाती सूत्र एच ओ, वहीं पे C six H twelve O six glucose का मूलानुपाती सूत्र की बात करेंगे तो उस कार्बन के यहाँ पे छह अणु हैं और हाइड्रोजन के बारह हैं और ऑक्सीजन के भी छह हैं, लेकिन है तो तीन ही अणु ना। देखिए सी एच ओ तीन अणु हैं, लेकिन देखिए कार्बन और ऑक्सीजन यहाँ पे समान है, है समान, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हाइड्रोजन दुगना है इन दोनों से, इसलिए यहाँ पे दो का मल्टीप्लिकेशन हम करवा सकते हैं। तो इस तरह से इसका जो मूलानुपाती सूत्र होता है इस तरह से होता है।
बेंजीन की अगर बात करें तो बेंजीन सी सिक्स एच सिक्स इसके मूलानुपाती सूत्र की बात करेंगे तो इन दोनों के अणु समान है, तो इसका जो मूलानुपाती सूत्र होगा वो होगा सी एच, ठीक है। तो इस तरह से ये मूलानुपाती सूत्र के उदाहरण। अब हम चलते हैं अणुसूत्र पे। अणुसूत्र की अगर हम बात करें तो देखिए अणुसूत्र को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, तो इंग्लिश में बात करें अणुसूत्र की तो अणुसूत्र को बोलते हैं मॉलिक्यूलर फार्मूला। किसी यौगिक का वह रासायनिक सूत्र जो उसमें उपस्थित विभिन्न तत्वों के परमाणुओं की वास्तविक संख्या को प्रदर्शित करता है। किसी यौगिक का वह रासायनिक सूत्र जो उसमें उपस्थित विभिन्न तत्वों के परमाणुओं की वास्तविक संख्या को प्रदर्शित करता है अणुसूत्र कहलाता है। क्या कहलाता है? अणुसूत्र कहलाता है। अगर उदाहरण की बात करें तो हाइड्रोजन परऑक्साइड का अणुसूत्र होता है एच टू ओ टू, ठीक है। वहीं पे अगर ग्लूकोज की बात करें तो ग्लूकोज का जो अणुसूत्र होगा वो कितना होगा, C six H twelve O six. Benzene की अगर हम बात करें अणुसूत्र की तो इसका भी होता है सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है। अब इसका हमें अणुसूत्र निकालना होता है, ठीक है। तो चलिए आगे हम बात करते हैं दूसरे वाले पॉइंट की। इनका जब अणुसूत्र निकालेंगे तो अणुसूत्र निकालने के लिए हमें इसे क्या करना पड़ेगा, हल करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं अगले स्टेप की। जो अगला हमारा सूत्र है वो है संरचना सूत्र, ठीक है। तो संरचना अगर सूत्र की बात करें तो संरचना सूत्र की बात करेंगे तो यहाँ पे कितना लिखा है, स्ट्रक्चरल फार्मूला। स्ट्रक्चरल फार्मूला की बात करें तो इसको जो स्ट्रक्चर हमारा होता है फार्मूला, उसकी बात करें तो किसी यौगिक का वह रासायनिक सूत्र जो उसमें उपस्थित विभिन्न परमाणुओं की व्यवस्था को दर्शाता है, उसमें उपस्थित विभिन्न परमाणुओं की व्यवस्था को दर्शाता है, संरचना सूत्र या रचनात्मक सूत्र कहलाता है। अगर जैसे कि बात करें तो एच टू ओ टू, अब एच टू ओ टू को अगर हम संरचना में लिखना चाहेंगे तो हम इस तरह से ये कर सकते हैं, ठीक है। एच टू ओ टू को अगर हम संरचना में दिखाना चाहेंगे तो देखिए एच ओ, फिर हम यहाँ पे कर सकते हैं एच, यहाँ पे क्या लगा सकते हैं ओ, तो यही हमारा क्या कहलाता है, संरचना सूत्र, ठीक है। या हम इसे इस तरह से भी कर सकते हैं, ओ फिर सिंगल बॉन्ड एच, इस तरह से single bond O single bond H. तो ये इसका जो बॉन्ड हम इसको प्रदर्शित करते हैं यही इसका संरचना सूत्र कहलाता है। मतलब हमें संरचना बनानी होती है, ठीक है, चाहे जैसे बनाए। चलिए आगे बात करते हैं। अब हम इसी तरह से एक क्वेश्चन कर लेते हैं, उसमें आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से मूलानुपाती सूत्र निकाला जाता है और अणुसूत्र निकाला जाता है।
लेकिन थोड़ा सा करने से पहले थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं, सूत्र की बात कर लेते हैं। यहाँ पे देख लीजिए अणुसूत्र कैसे निकाला जाता है, वो सूत्र पहले आपको बता देते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है, हेडिंग डाल दीजिएगा, मूलानुपाती सूत्र एवं अणुसूत्र में संबंध। आपको दिख रहा होगा यहाँ पे लिखा हुआ है relation between empirical formula and molecular formula, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो अणुसूत्र हमें किस प्रकार से मूलानुपाती तो आपको पता था किस तरह से निकाला जाता है, अभी उसका जब न्यूमेरिकल लेंगे तो देखेंगे। लेकिन अणुसूत्र निकालने का जो फार्मूला होता है वो ये होता है मूलानुपाती सूत्र और बाहर सफिक्स में क्या लिखा होगा, यन। क्या लिखा होता है, यन। अब यन यहाँ पे क्या होता है तो देखिए जहाँ पे लिखा है जहाँ यन पूर्णांक संख्या में सरल गुणक है जिसके मान एक दो तीन चार आदि होते हैं, किसी निश्चित यौगिक के लिए एन के मान निम्न निम्न द्वारा दिए जाते हैं। अगर हमें एन बराबर निकालना होता है तो एन बराबर जो सूत्र होता है वो होता है अणुभार बटे मूला अनुपाती सूत्र भार, ठीक है, अणुभार बटे मूलानुपाती सूत्र भार। वहां से हम क्या निकालते हैं, एन की वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम एक न्यूमेरिकल देख लेंगे तो मूलानुपाती जो सूत्र है वो हमको अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए न्यूमेरिकल कर लेते हैं। तो देख लीजिए क्वेश्चन आपके स्क्रीन में है, उसे पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन में पूछा गया है हमसे कि आयरन के उस ऑक्साइड का मूलानुपाती सूत्र ज्ञात कीजिए जिनमें द्रव्यमान द्वारा उनहत्तर दशमलव नौ परसेंट आयरन है और कितना है, तीस दशमलव एक परसेंट यहाँ पे ऑक्सीजन है। यहाँ पे हमसे मूलानुपाती सूत्र पूछा गया है, ठीक है। तो हमें किस प्रकार से हल करना है, सबसे पहले हमें एक टेबल बना लेनी है, उसमें हमें आयरन का और ऑक्सीजन का जो ये परसेंट है वो लिख लेना है। वहाँ से हम इनका आयरन का और ऑक्सीजन का जो परमाणु भार होता है वो लिख लेंगे। पहले हम टेबल बनाते हैं, जैसे इसको हल किस प्रकार से किया जाता है इस सवाल को, तो उसको पहले हम देखते हैं। तो देख लीजिए इसको इसी प्रकार से हल किया जाता है, ये टेबल बनाई जाती है। सबसे पहले देख लीजिए टेबल इस तरह से ही बनाई जाती है। सबसे पहले पहले जो पहला जो हमारा खाना होगा, मतलब पहला जो हमारा टेबल का पार्ट होगा उसमें तत्व तो लिखेंगे, दूसरे में परसेंटेज लिखते हैं कितना परसेंट आया है, तीसरे में हम उन दोनों तत्वों के परमाणु भारों को लिखते हैं, और चौथे में हम क्या करते हैं इनकी परमाणुओं की आपेक्षिक संख्या निकालते हैं, ठीक है, भाग देके, और फिर परमाणुओं में आपेक्षिक अनुपात निकालते हैं, और सबसे लास्ट वाला जो प्रोसेस होता है उसमें हम सरल पूर्णांक अनुपात निकालते हैं। और जब सरल पूर्णांक अनुपात आ जाता है तो इन्हीं पूर्णांकों का हम सफिक्स में लगा देते हैं, तत्वों के सफिक्स में, तो हमारा मूलानुपाती जो सूत्र होता है वो हमें प्राप्त हो जाता है। तो चलिए स्टेप पे चलते हैं, पहले स्टेप को देखते हैं।
देखिए सबसे पहले तत्व हमको दिए था आयरन और ऑक्सीजन, हमने लिख दिया एफ और ऑक्सीजन। देखिए इसकी अगर परसेंट वैल्यू की बात करें तो इसकी दिए थी उनहत्तर दशमलव नौ, हमने लिख दी, इसकी दिए थी तीस दशमलव एक, वो भी लिख दी। अब इनके परमाणु भार, परमाणु भार आपको दिखाया गया था कि जिन जिन का जो इम्पोर्टेंट था परमाणु भार वो आपको याद करने के लिए बोला गया था। देखिए यहाँ पे अगर एफ के आयरन के परमाणु की भार की बात करें तो छप्पन होता है और ऑक्सीजन के परमाणु भार की बात करें तो सोलह होता है। ठीक है, दोनों परमाणु भार लिख लिया हमने। अब परमाणु की आपेक्षिक संख्या निकालने के लिए किया जाता है परमाणु भार का उस प्रतिशत में भाग दिया जाता है। तो देखिए यहाँ पे हमने भाग दे दिया, जब भाग दिया उनहत्तर दशमलव नौ में छप्पन का तो ये आ गया एक दशमलव चौबीस आठ, कितना लिखा है आठ। तो आठ जब भी आता है लास्ट में एक होता है जो पाँच से अगर ऊपर संख्या चली जाए तो उसको एक मान लिया जाता है। तो एक हम इस चार में जोड़ देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा एक दशमलव पच्चीस आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। सेम प्रोसेस हम दूसरे वाले में भी करेंगे। सोलह का भाग हम तीस दशमलव एक में कर लेते हैं। जब सोलह का भाग हमने इसमें किया हमारा आया एक दशमलव आठ आठ, कितना आया एक दशमलव आठ आठ आ गया। अब देखिए अब इस स्टेप के बाद हमें निकालना क्या होता है, तो इस स्टेप के बाद हमें परमाणुओं में आपेक्षिक अनुपात निकालना होता है। तो देखिए इसको निकालने के लिए क्या किया जाता है, दो जो इन तत्वों में सबसे छोटा होता है उसका भाग दोनों में दिया जाता है। तो देखिए अगर इन दोनों में बात करें छोटे की तो ये छोटा है और ये बड़ा है, ठीक है। तो इसी का हम एक दशमलव पच्चीस का ही भाग हम दोनों में करेंगे, ठीक है, एफ ई में और ओ दोनों में करेंगे, ठीक है, मतलब दोनों की परमाणुओं की आपेक्षिक संख्या में इसी का भाग देंगे। तो इसमें जब हम भाग देंगे तो हमने लिख दिया एक दशमलव पच्चीस भागे एक दशमलव पच्चीस। अब एक दशमलव पच्चीस का भाग एक दशमलव अट्ठासी में भी देंगे, इसमें दिया तो एक आया, इसमें दिया तो डेढ़ आ गया, ठीक है, एक दशमलव पाँच आ गया, आ गया। अब देखिए ये हमारा केवल अनुपात निकला है परमाणुओं में आपेक्षिक, ठीक है। इसको हमें सरल पूर्णांक में व्यक्त करना होता है। क्या व्यक्त करना होता है? सरल पूर्णांक में। बड़ा होगी मात्रा यहाँ पे लगा लीजिएगा, ठीक है। जब हम सरल पूर्णांक में इसको व्यक्त करेंगे, सरल पूर्णांक का मतलब, मतलब होता है अगर कोई दशमलव में हो तो उसको अगर एक बन रहा हो, एक बन के वो अगर साइड में जुड़ रहा हो तो उसको जोड़ दीजिए, ठीक है, उसको क्या कर दीजिए, जोड़ दीजिए। अगर नहीं जुड़ रहा हो तो उसको क्या किए, ना करिए। तो देखिए अब हम इनको अगर हम बराबर करना चाहें या बराबर करने के लिए किया जाता है, दोनों में हम गुणा भी करवा दें, ठीक है, और फिर आ जाए हमारा। तो देखिए यहाँ पे जो किया गया है, यहाँ पे हम इसको अगर लिखना चाहेंगे तो हम इसको एक लिख सकते हैं, ये पाँच से अधिक है तो यहाँ दो जोड़ सकते हैं, लेकिन ऐसे नहीं।
यहाँ पे हमें इस तरह से हमने बराबर किया है। देखिए अगर पाँच, क्योंकि अधिक है, पाँच है, अगर यहाँ पे चार होता, एक दशमलव चार लिखा होता तो इसको छोड़ देते, सीधे एक ले लेते, लेकिन यहाँ पे पाँच है, इसलिए हम क्या करेंगे, दोनों को बराबर करेंगे। किस सरल अनुपात में, मतलब कि जैसे दो तीन चार इस तरह की संख्याओं में, मतलब उसमें दशमलव दशमलव ना हो, तो उसको बराबर करने के लिए हमने इन दोनों में दो का मल्टीप्लिकेशन करवा दिया। कितने का? दो का मल्टीप्लिकेशन करवा दिया। जब इससे दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, सरल अनुपात में डिवाइड हो जाएंगे, तो सरल अनुपात में पहले ये भी सरल अनुपात बन जाएगा। तो दो का जब इसमें मल्टीप्लिकेशन किया तो दो आ गया, और इसमें मल्टीप्लिकेशन करेंगे दो का तो डेढ़ बन जाएगा, डेढ़ दूनी तीन, ठीक है, डेढ़ दूनी तीन, तो यहाँ पे आ जाएगा तीन। तो देखिए इसका जो मान आया वो दो आ गया, इसका मान आया तीन आ गया। अब हमने कहा था जो मूलानुपाती हमारा सूत्र होता है तो जो तत्व होते हैं उन्हीं के सफिक्स में इसको रख दिया जाता है। तो इस तरह से आ गया एफ ई टू और ओ के सफिक्स में तीन है तो तीन। इस तरह से जो है मूलानुपाती सूत्र हमारा निकाला जाता है। तो इस तरह से हम इस सूत्र को, इस सवाल को निकाल सकते हैं, ठीक है। अब हम अगले क्वेश्चन की अगर बात करेंगे, वो सवाल हम आपको घर से करने के लिए देंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं सवाल को देख। तो देखिए आपको जो स्क्रीन पर दिख रहा है ये आपका होमवर्क है, मतलब ये आपका सवाल है। सवाल में पढ़ लीजिएगा, लिखा है एक कार्बनिक यौगिक में कार्बन इकसठ परसेंट और हाइड्रोजन ग्यारह दशमलव अट्ठासी परसेंट पाई गई है। यदि यौगिक का जो वाष्प घनत्व है, तो देखिए वाष्प घनत्व जो यहाँ पे आपको दिख रहा है उनसठ, ठीक है, तो ये किसकी वैल्यू है, ये एन की वैल्यू है, ठीक है, किसकी वैल्यू है, एन की, ठीक है। तो एन का मान ही वाष्प घनत्व, वाष्प घनत्व आपको दिया गया है, आप अणुसूत्र भी यहाँ पे आराम से निकाल सकते हो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मूलानुपाती सूत्र, अणुसूत्र, तो यहाँ पे हम बात करेंगे सरल पूर्णांक अनुपात में व्यक्त करना है सबसे पहले। अब यहाँ पे देखिए आपको दो दिए गए हैं, कार्बन और हाइड्रोजन। जब भी दो यौगिक दिए जाएं तो हमेशा जो इसमें होता है ऑक्सीजन भी निकाला जाता है। अगर कार्बन और हाइड्रोजन दिए हैं तो शेष में ऑक्सीजन भी निकाला जाता है। तो ऑक्सीजन निकालने के लिए यहाँ पे तीन तत्व उपस्थित होंगे, एक कार्बन, दूसरा हाइड्रोजन और यहाँ पे ऑक्सीजन भी उपस्थित होगा। ऑक्सीजन निकालने के लिए हमें करना क्या होता है, सौ माइनस कार्बन परसेंट प्लस कितना हाइड्रोजन का परसेंट, इन दोनों को ऐड करके सौ में घटा देना है, तो ऑक्सीजन का जो परसेंट आता है वो निकल आता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास तीन परसेंट आ जाएंगे, पहले कार्बन का और हाइड्रोजन का और ऑक्सीजन का तीन परसेंट आ जाएंगे। उसके बाद उसी तरह से करना है जो पहले नंबर में आपने सवाल किया था। यहाँ पे आप तत्व लिख देंगे कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ठीक है। प्रतिशत मात्रा सबकी लिख दीजिएगा।
प्रतिशत मात्रा कितनी है, इकसठ परसेंट पहली है, ठीक है, दूसरी है ग्यारह दशमलव अट्ठासी परसेंट। अगली की बात करें तो सौ माइनस कर दीजिएगा ऑक्सीजन की, इकसठ प्लस ग्यारह दशमलव अट्ठासी परसेंट ऐड कर दिए दोनों को और इसमें घटा दिएगा तो ऑक्सीजन की आ, आ जाएगा परसेंट। फिर उसी तरह से सारे प्रोसेस करने हैं, परमाणु द्रव्यमान लेना है, इसमें भाग देना है, तो ये सवाल आपको करना है, ठीक है, ये आपका होमवर्क है।